Exercise 6.6, question number 8. In figure 2 chords AB and CD of a circle intersect each other at point P when produced outside the circle. Prove that triangle PAC is similar to triangle PDB. सिद्ध कीजिए कि PAC और D, PDB similar हैं। दिया क्या है कि AB और CD दो कॉर्ड्स हैं और वो P पर यहाँ बाइसेक्ट करते हैं। देखिए सबसे AB and CD are two chords intersects at P. AB तथा CD दो जीवाएँ बिंदु P पर प्रतिच्छेद करती हैं, प्रतिच्छेद करती हैं। और triangle PAC is similar to triangle PDB। ये सिमिलर प्रूव करनी है। मैं यहाँ पे फिगर दोबारा बना लेता हूं। एंगल 1, अब देखिए यहां पर आप इसको देखिए, ये एंगल 1 और ये angle 2, angle 1 plus angle 2 is equal to 180। ये इक्वेशन 1 लीनियर पेयर है बच्चों, ये लीनियर पेयर, और ये है रेखिक युग्म, हिंदी में भी बोलते हैं बच्चों। और सेकेंडली देखिए angle 2 will be angle 2 plus angle 3 will be 180, क्योंकि साइक्लिक triangle के जो अपोजिट एंगल होते हैं वो उनका सम 180 होता है। ये हमारे पास सेकंड इक्वेशन आ गई, ये फर्स्ट थी, ये second equation. From equation 1 and 2 देखिए हम इक्वेशन 1 एंड 2 को कंपेयर करेंगे, angle 1 plus angle 2 is equal to angle 2 plus angle 3। यहां से हमें क्या पता लग जाएगा, angle 1 is equal to angle 3। अब आपने ध्यान रखना एंगल 1 और 3 बराबर आ गए। अब हम क्या करेंगे, PAC और PDB में P common आ जाएगा, एंगल 1 और 3 हमारे पास सेम आ गए। अब लिखेंगे हम यहाँ in triangle PAC and triangle PBD, angle 1 is equal to angle 3 यहां से प्रूव किया, और angle P is equal to angle P, ये हमारे पास triangle PAC is similar to triangle PDB. PDB. ये हम कैसे करते हैं उसको देखो, मैं आपको फिर एक बार दोबारा बताता हूँ। यहाँ पर लिखने का तरीका किस हिसाब से होता है। दो triangle जैसे हमारे पास थी और इसमें हमने P को P के साथ कॉमन लिया था और एंगल 1 और 3 को हमने इक्वल लिया था। यहाँ पे एंगल 1 है और यहाँ पे एंगल 3 है, ठीक है। अब देखिए जिस पर एंगल 1 है और एंगल 3 है, यहाँ पर हमारे पास क्या है, एंगल 1 ए पर है, 3 जो है वो डी पर है। ये ए पर है और ये डी पर है। हमारे पास triangle का नाम क्या था, पूरी triangle का नाम था PAC और दूसरे का था PBD। ये यहाँ पे आ गया, तो हम इस मुताबिक लेते हैं उसको PAC, PAC और यहाँ से PDB। तो ये हमारे पास दोनों ट्रायंगल्स सिमिलर आ जाएंगे और जो सिमिलर ट्रायंगल्स हैं उनके कॉरस्पॉन्डिंग पार्ट जो है वो सेम रेशियो में होते हैं। PA upon PD is equal to PC upon PB। अब इसको हम क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे और क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे हमें क्या मिलेगा, PA into PB is equal to PC into PD। यही हमने यहाँ प्रूव करना था। इति सिद्धम। ये क्वेश्चन नाइन्थ हमारा यहाँ, क्वेश्चन एट्थ हमारा यहाँ पर कंप्लीट हो जाता है बच्चों।